हेलो दोस्तों, welcome to our polytechnic semester classes. जी हाँ दोस्तों, ये लेक्चर फर्स्ट है। किस चीज़ का लेक्चर है? mim का। दोस्तों mim means measuring instrument and measurement, जो कि chemical engineering 1st semester में आप सभी को पढ़ाया जाता है। दोस्तों ये फ़र्स्ट चैप्टर है। फ़र्स्ट चैप्टर कौन सा है? Introduction and classification of instrument. इसमें जो मेन टॉपिक है आप सभी के, important of instrument in chemical process industry. And जो सेकंड मेन टॉपिक है आप सभी का, general classification of industrial instrument, जो जनरल classification होते हैं इंडस्ट्रियल instrument के, और क्या है indicating recording type of instrument. And दोस्तों यहाँ पे indicating and recording type of instrument में आप सभी को मैं strip chart recoder and circular chart recoder के बारे में बताऊंगा। स्टैटिक एंड डायनेमिक को मैं बहुत ही ज़्यादा डीपली आप सभी को समझाया हुआ हूँ इस लेक्चर के अंदर। static characteristic के अंदर मैं आप सभी को तीन चीज़ बताने वाला हूँ। सबसे पहला आता है हमारा डिज़ायरेबल एंड अनडिज़ायरेबल, और दोस्तों डायनेमिक में भी मैं ऐसे ही आप सभी को बताऊंगा। तो ज़्यादा बातें न करते हुए अपने लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं और लेक्चर की शुरुआत करते हैं। दोस्तों हमारा सब्जेक्ट का नाम mim है, means measuring instrument and measurement. तो सबसे पहली बात ये है कि measuring instrument and measurement का मतलब समझ लेते हैं। तो दोस्तों मेजरिंग का हिंदी में मतलब होता है मापन। तो दोस्तों सबसे पहले हम मापन समझ लेते हैं कि मापन किसे कहा जाता है। तो दोस्तों मापन का मतलब होता है किसी अज्ञात वैल्यू की किसी ज्ञात स्टैंडर्ड वैल्यू से तुलना करके मान ज्ञात करना मापन कहलाता है। तो दोस्तों मापन किसे कहते हैं? किसी भी अज्ञात वैल्यू, अननोन वैल्यू की तुलना किसी स्टैंडर्ड वैल्यू के साथ करने पर जो मान ज्ञात होता है उसे हम क्या कहते हैं? मापन कहते हैं। तो दोस्तों मापन में एक पॉइंट लिखा है, इसे पढ़ लीजिए। मापन की प्रक्रिया में प्रमुख रूप से वस्तु के विभिन्न पैरामीटर होते हैं। ताप, दाब, द्रव्यमान की तुलना करके मान ज्ञात किया जाता है। अब दूसरा दोस्तों क्या आता है? दूसरा आता है instrument, और जिसे हिंदी में क्या कहते हैं हम? मापन यंत्र। तो दोस्तों अब मापन यंत्र समझ लेते हैं कि मापन यंत्र क्या होता है। वह यंत्र जो किसी राशि को मापने का कार्य करता है। ठीक है दोस्तों, एक ऐसा instrument जो किसी राशि को मापने का कार्य करता है वो मापन यंत्र कहलाता है। शुद्ध मापन के लिए माप यंत्र एक्यूरेट एंड प्रेसाइज होना चाहिए। तो दोस्तों एक्यूरेट का मतलब क्या हुआ यहाँ पे? एकदम सटीक एवं ठीक, जो भी निकले, मतलब जो भी मान उससे निकले वो एकदम सही मान निकले, उसी को हम एक्यूरेट कहेंगे। और प्रिसाइज मतलब उसी के करीब हो और वो मान गलत ना हो। तो मापन यंत्र क्या होता है दोस्तों, एक बार फिर से रिपीट कर लीजिए। मापन यंत्र वह होता है, वह यंत्र जो किसी राशि के मापने का कार्य करता है, उसे हम मापन यंत्र कहते हैं। मापन की विधियाँ दोस्तों, मापन की विधियाँ क्या होती हैं? एक होता है डायरेक्ट मेथड और एक दूसरा होता है इनडायरेक्ट मेथड। दोस्तों अब नेक्स्ट पॉइंट आता है मापन यंत्र के प्रकार। मापन यंत्र के प्रकार कितने क्या होते हैं? तो दोस्तों मैकेनिकल टाइप होते हैं, इलेक्ट्रिकल टाइप होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक टाइप होते हैं। मापन यंत्र हमारे तीन प्रकार के होते हैं। अब देखते हैं दोस्तों, मापन यंत्रों को पुनः दो समूह में वर्गीकृत किया गया है। दो समूह मतलब दोस्तों उनको दो पेयर में classification किए गए हैं। एक होता है प्राइमरी instrument और दूसरा होता है सेकेंडरी instrument. तो दोस्तों अब हम लोग सबसे पहले प्राइमरी instrument के बारे में जानेंगे कि प्राइमरी instrument कौन-कौन से होते हैं। प्राथमिक यंत्र जो किसी भी प्रकार के callibration की आवश्यकता नहीं होती है। तो दोस्तों प्राइमरी instrument कौन से होते हैं, इसमें किसी भी प्रकार की callibration की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो दोस्तों आप सभी को callibration का मतलब बता दूं, callibration का अर्थ यह होता है कि कोई भी मापक यंत्र की तुलना स्टैंडर्ड instrument या फिर प्राइमरी instrument से करवाएं तो उस जगह पे उसे हम callibration के नाम से जानते हैं। दोस्तों अभी आप सभी को अच्छे से समझ में नहीं आया होगा callibration, इसके आगे भी अभी callibration आएगा तो उसमें मैं और भी डीपली आप सभी को समझाऊंगा। सिंपली अभी आप इतना समझिए कि callibration से यंत्र की एक्यूरेसी बनी रहती है तथा अगर कोई यंत्र बहुत ही ज़्यादा दिन तक हम उसको कार्य में ला रहे हैं तो उसका callibration आवश्यक होता है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना callibration बहुत है। अब सबसे पहले प्राइमरी instrument के बारे में और जान लेते हैं। तो प्राथमिक यंत्र मीन्स प्राइमरी instrument को किसी भी प्रकार की callibration की आवश्यकता नहीं होती है। इनका प्रयोग प्रयोगशाला में ना करके स्टैंडर्ड दोस्तों स्टैंडर्ड मापन में किया जाता है। इन यंत्रों को एब्सोल्यूट instrument भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, प्राइमरी instrument को किसी भी प्रकार की callibration की आवश्यकता नहीं पड़ती है। इनको हम प्रयोगशाला में ना यूज़ करके कहाँ यूज़ करते हैं, स्टैंडर्ड मापन में। और यह यंत्र एक एब्सोल्यूट instrument भी होता है। तो प्राइमरी instrument के बारे में मैंने आप सभी को इतनी बातें बता दी। अब आते हैं सेकेंडरी instrument में।
तो दोस्तों आप सेकेंडरी instrument पढ़ लेते हैं। ये डायरेक्ट रीडिंग मापन यंत्र होते हैं, इनका callibration प्राइमरी instrument से तुलना करके किया जाता है। तो दोस्तों अभी आपसे हम पूछें कि primary instrument and secondary instrument में डिफरेंस क्या है। दोस्तों यहाँ Measurement गलती से लिख दिए हैं हम, इसको काट के आप यहाँ पे instrument कर लीजिएगा। ओके दोस्तों, और मैं अभी आपसे पूछूं कि secondary instrument and primary instrument में क्या डिफरेंस होता है, तो आप सबसे पहले ये कहेंगे कि प्राइमरी instrument में किसी भी प्रकार की callibration की आवश्यकता नहीं पड़ती है, और जो सेकेंडरी instrument होता है ये एक डायरेक्ट रीडिंग मापन यंत्र होता है, इनका callibration प्राइमरी instrument से तुलना करके किया जाता है। ठीक है दोस्तों, इनका उपयोग प्रयोगशाला में समस्त कार्यों में किया जाता है। जो हमारा प्राइमरी instrument होता है उसे प्रयोगशाला में नहीं यूज़ किया जाता है, उसे कहाँ यूज़ किया जाता है दोस्तों, स्टैंडर्ड मापन के लिए। ठीक है दोस्तों, और इसको हम प्रयोगशाला में समस्त कार्यों के लिए, मतलब बहुत ही ज़्यादा कार्यों के लिए यूज़ करते हैं, किसे, सेकेंडरी instrument को। और दोस्तों सेकेंडरी instrument की सीरीज़ में क्या-क्या चीज़ आते हैं हमारे, ammeter, watt meter, volt meter, ohm meter, ये सब हमारे किस में आते हैं, सेकेंडरी instrument के सीरीज़ में। आशा होगी दोस्तों आप सभी को सारे टॉपिक अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे। अब आते हैं अगले मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, जहां से आप सभी को 50 मार्क्स के। अब हम callibration समझ लेते हैं कि callibration क्या होता है। आप काफ़ी टाइम से callibration callibration सुनते आ रहे होंगे। तो दोस्तों callibration का अर्थ होता है किसी मापक यंत्र की तुलना स्टैंडर्ड instrument या फिर प्राइमरी instrument से करना callibration कहलाता है। ठीक है दोस्तों, मापक यंत्र मतलब जो Measurement instrument होते हैं, अगर उसकी कंपैरिजन हम स्टैंडर्ड instrument या फिर प्राइमरी instrument से कराएं तो वो callibration कहलाता है। तो दोस्तों अब callibration में सेकंड पॉइंट आता है, यंत्र को callibration के पश्चात एक्यूरेट माना जाता है। तो दोस्तों यंत्र है, कोई भी instrument है, अगर उसे हम callibration करा देते हैं उसकी, तो वो क्या कहलाएगा, एक्यूरेट माना जाएगा। और दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट आता है, जब यंत्र लंबे समय तक प्रयोग में रहता है, दोस्तों बहुत लंबे समय तक जब कोई भी यंत्र प्रयोग में रहता है तो उसके विभिन्न भागों में वियर एंड टीयर हो सकता है। तो उसके विभिन्न भागों में वियर एंड टीयर हो सकता है तथा उसके द्वारा किए गए मापन अशुद्ध हो सकते हैं। अतः कुछ समय पश्चात प्रत्येक यंत्र का callibration आवश्यक होता है। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है, कोई भी instrument है अगर उसे बहुत ही लंबे समय तक हम उससे मापन कराते रहेंगे, Measurement कराते रहेंगे, उससे वर्क कराते रहेंगे, तो उसमें वियर एंड टीयर मतलब खराबियाँ आ सकती हैं। तो और उससे फिर क्या हो सकती हैं, गलतियाँ हो सकती हैं, अशुद्ध मापन भी हो सकते हैं उसके द्वारा। इस वजह से कोई भी यंत्र होता है तो उसकी समय के अनुसार callibration कराना बहुत ही आवश्यकता होती है। तो दोस्तों आप callibration के प्रॉफिट समझ लेते हैं, callibration के प्रॉफिट कौन-कौन से हैं। अब समझ लेते हैं callibration के लाभ। यंत्र द्वारा एक्यूरेट मापन होता है, जो भी instrument होता है उससे बहुत ही एक्यूरेट Measurement होते हैं। callibration करने से यंत्र की एक्यूरेसी बनी रहती है, मतलब उसके कार्य करने की क्षमता बनी रहती है, वो हमेशा अच्छा ही मान ज्ञात करके देता है। अच्छा मतलब एकदम सटीक मान ज्ञात करके देता है। नए यंत्रों का प्रयोग बिना callibration के संभव नहीं होते हैं। तो ये सब हमारे callibration के लाभ हो गए। अब दोस्तों आगे लेक्चर में बने रहिए। दोस्तों अब general classification of industrial instrument के बारे में बात कर लेते हैं कि इंडस्ट्रियल instrument को निम्न प्रकार में बांटे गए हैं। इंडस्ट्रियल instrument को दो प्रकार में बांटे गए हैं, mechanics type means self operated type और दूसरा होता है पावर टाइप। तो दोस्तों सबसे पहले हम समझ लेते हैं मैकेनिक्स टाइप, जिसे हम सेल्फ ऑपरेटेड टाइप के नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों अगर आप सभी को लग रहा है कि मैं बहुत ही तेज़ पढ़ा रहा हूँ तो मैं आप सभी से एक विनती करता हूँ कि दोस्तों अब कुछ नहीं तो आठ मिनट का लेक्चर निकल ही गया है और अब आप सभी को एक कॉपी और पेन लेके बैठ जाना चाहिए, जिससे आप एक प्रॉपर नोट्स बना सकें अपने एग्ज़ाम के लिए। दोस्तों अगर आप अपने एग्ज़ाम के लिए एक प्रॉपर नोट्स बनाए रहेंगे तो आपको दोबारा से लेक्चर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आ, आप इसी अपनी नोट्स को देखकर दोबारा से रिवाइज़ करके अपने टाइम को बचाकर और भी दूसरे सब्जेक्ट में अपना टाइम दे सकते हैं। तो दोस्तों हम मैकेनिक टाइप की बात करते हैं। मैकेनिक टाइप क्या होते हैं? इस प्रकार का instrument एक्सपेरिमेंट तथा डेवलपमेंट और प्रोग्राम में यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों ये जो मैकेनिक्स टाइप instrument होते हैं इनका यूज़ हम एक्सपेरिमेंट और डेवलपमेंट के लिए करते हैं। अब देखते हैं दोस्तों पावर टाइप instrument का यूज़ कहाँ किया जाता है। पावर टाइप instrument, इस instrument का उपयोग सेंट्रल सिस्टम, ऑपरेटिंग Measurement आदि को चेतावनी देने के लिए प्रयोग में किया जाता है। तो दोस्तों जो पावर टाइप होता है ये सेंट्रल सिस्टम और ऑपरे-, ऑपरेटिंग Measurement, जो हमारा ऑपरेशनल Measurement होता है उसे ये चेतावनी देने के काम में आता है। इस प्रकार के instrument को चलाने के लिए हाइड्रोलिक सिस्टम आदि की आवश्यकता पड़ती है। तो दोस्तों I think आप सभी को general classification of industrial instrument समझ में आ गया होगा। जो भी general classification of industrial instrument होता है वो एक मैकेनिक टाइप होता है और सेल्फ ऑपरेटेड टाइप होता है। ठीक है दोस्तों, मैकेनिक टाइप और मीन्स मैकेनिक टाइप को ही सेल्फ ऑपरेटेड टाइप के नाम से जानते हैं और जो सेकंड टाइप होता है वो हमारा पावर टाइप होता है। अब दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक के तरफ बढ़ते हैं।
दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा characteristic of measurement. Characteristic of measurement कितने प्रकार के मेजरमेंट के बांटा गया है। एक होता है static charactersticts और सेकंड होता है हमारा dynamic characteristic. तो दोस्तों जो static charactersticts होता है उसे क्या कहते हैं हम, या फिर static charactersticts क्या होता है? किसी instrument का वह गुण, कोई भी instrument है, कोई भी यंत्र है, उसका वह गुण जिसके अंतर्गत मापी गई राशि का मान समय के अनुसार परिवर्तित न हो सके, उसे हम static charactersticts कहते हैं। तो static charactersticts क्या होता है दोस्तों? कोई भी यंत्र है उसका वह गुण जो वो अगर किसी भी राशि को मापा है, उसका जो मान है वो समय के अनुसार अगर परिवर्तित नहीं होता है तो उसे हम करेक्ट static charactersticts के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों static charactersticts में दो पॉइंट आते हैं, या फिर आप दो टॉपिक कह सकते हैं, डिजायरेबल एंड अनडिजायरेबल। तो दोस्तों जो डिजायरेबल होता है उसके अंदर तीन पॉइंट आते हैं, एक्यूरेसी, रिप्रोड्यूसिबिलिटी, सेंसिटिविटी। और अनडिजायरेबल में भी तीन आते हैं, static error, drift and dead zone. तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि जब मैंने पेपर दिया था chemical engineering first semester M I M का, तो उसमें डिजायरेबल से एक्यूरेसी एंड रिप्रोड्यूसिबिलिटी से मुझ मुझसे पाँच नंबर के क्वेश्चन पूछे गए थे। तो दोस्तों पाँच नंबर में मेरे क्या क्या क्वेश्चन आए थे, एक्यूरेसी एंड रिप्रोड्यूसिबिलिटी आए थे। तो दोस्तों अब हम सबसे पहले एक्यूरेसी के बारे में जान लेते हैं कि एक्यूरेसी क्या होती है। एक्यूरेसी क्या है दोस्तों? यह वास्तविक मान से यंत्र द्वारा मापित मान की निकटता को निकटता को प्रदर्शित करता है। तो दोस्तों एक्यूरेसी क्या होती है? कोई भी वास्तविक मान है, जो हमारा वास्तविक मतलब रियल वैल्यू है, ठीक है दोस्तों, रियल मान मुझे दिया गया है और हम किसी यंत्र के द्वारा एक मापित मान निकाले हैं। मापित मान इंग्लिश में क्या हो जाएगा, मेजरिंग वैल्यू निकाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो उन दोनों के बीच में निकटता मतलब उन दोनों के बीच में कितने पॉइंट का डिफरेंस रह गया है, उसी को कौन प्रदर्शित करता है, एक्यूरेसी बताता है, ठीक है दोस्तों। उन दोनों के बीच का डिफरेंस एक्यूरेसी बताता है। अब देखते हैं एक्यूरेसी का सेकंड पॉइंट क्या है, मापित मान तथा वास्तविक मान का अंतर जितना कम होगा उस यंत्र की एक्यूरेसी उतनी ही अधिक होगी। दोस्तों क्या कहा जा रहा है, मापित मान तथा वास्तविक मान। मापित मतलब मेजरिंग वैल्यू तथा रियल वैल्यू के मान का अंतर जितना कम होता है और जो हमारा क्या है एक्यूरेसी है वो उतना ही अधिक हो जाता है। दोस्तों सेकंड पॉइंट पे आते हैं रिप्रोड्यूसिबिलिटी। अब रिप्रोड्यूसिबिलिटी क्या होती है इसको समझ लीजिए आप। रिप्रोड्यूसिबिलिटी होती है दोस्तों किसी instrument द्वारा, किसी instrument द्वारा एक निश्चित माप को बार बार देना रिप्रोड्यूसिबिलिटी कहलाता है। कोई भी एक यंत्र है दोस्तों, कोई भी यंत्र है, वो एक मान को दे दिया है, उसके बाद फिर से उसी मान को वो दोबारा से दे रहा है, फिर अगर उसने मापन किया, मेजरिंग करा, फिर वही मान दिया, तो उसे उस जगह पर हम रिप्रोड्यूसिबिलिटी के नाम से जानते हैं। अब थर्ड पॉइंट आता है सेंसिटिविटी। तो सेंसिटिविटी क्या होती है? किसी यंत्र की मापी जाने वाली राशि के मान में होने वाले परिवर्तन को व्यक्त करने का गुण सेंसिटिविटी कहलाता है। कोई भी यंत्र है, ठीक है दोस्तों, किसी यंत्र की मापे जाने वाली राशि के मान, कोई भी यंत्र है उससे क्या किया गया है, किसी भी राशि के मान में होने वाले परिवर्तन को व्यक्त करना सेंसिटिविटी कहलाता है। दोस्तों मुझे लग रहा है आप सभी को नहीं समझ में आया होगा, तो एक बार फिर से मेरे साथ अच्छे से दिमाग लगा के सुनिएगा। किसी यंत्र की मापी जाने वाली राशि, ठीक है दोस्तों, एक यंत्र है उससे किसी राशि को मापा गया है, मतलब मेजर किया गया है, तो उसके मान में परिवर्तन जो होता है, राशि के मान में जो परिवर्तन होगा उस वो जो व्यक्त करता है उसे हम सेंसिटिविटी के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं दूसरे टॉपिक की ओर। अब दोस्तों अनडिजायरेबल की बात आती है। अभी मैंने बताया था static characteristic को दो भागों में बांटा गया है, डिजायरेबल एंड अनडिजायरेबल। तो अब डिजायरेबल हम पढ़ लिए थे, अनडिजायरेबल में static error, dead zone and drift, तीन चीज आते हैं। तो स्टैटिक एरर क्या होते हैं, measured value minus true value को स्टैटिक एरर कहते हैं। दोस्तों जो मापक वैल्यू होती है और उसमें से जो ट्रू वैल्यू होती है, जो सत्य वैल्यू होती है, अगर उसको हम माइनस कर देते हैं तो हमारा स्टैटिक एरर निकल के आ जाता है। अब आता है next point, dead zone. Dead zone क्या होता है दोस्तों, मापी गई चर राशि का वह क्षेत्र जहां पर यह यंत्र कोई मान नहीं देता है, उसे डेड जोन कहते हैं। तो दोस्तों डेड जोन मतलब अलग से ही आपको समझ में आ रहा होगा। आपको बता दूं मैं, मापी गई चर राशि में जहां उस जगह पर जहां पर क्षेत्र यंत्र कोई मान नहीं देता है, समझ आया दोस्तों। मापी गई चर राशि का वह क्षेत्र जहां पर यंत्र कोई मान नहीं देता है उसे हम डेड जोन कहलाता है या फिर डेड जोन कहते हैं।
दोस्तों अब ड्रिफ्ट की बात आती है। ड्रिफ्ट क्या होता है? लगातार परीक्षण के कारण यंत्र की सुरक्षा तथा कार्यविधि पर प्रतिकूल असर पड़ता है, उसे ड्रिफ्ट कहलाता है। तो दोस्तों ड्रिफ्ट क्या होता है? अगर कोई चीज़ को हम लगातार यूज़ कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, तो उसमें क्या होता है, उसकी सुरक्षा तथा कार्यविधि पर प्रतिकूल असर पड़ता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा असर पड़ता है। तो उसे हम किस नाम से जानेंगे? ड्रिफ्ट के नाम से जानेंगे। अब आता है दोस्तों हमारा dynamic characterstic. दोस्तों इसे आप एकदम अच्छे से पढ़ लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट टेन मार्क का क्वेश्चन ये आप सभी को मिलेगा यहाँ से। अगर दोस्तों आप सभी को लग रहा है कि सर गलत बता रहे हैं कि टेन मार्क के क्वेश्चन नहीं मिलते हैं, तो मैंने एक पेपर डिस्कशन किया है, आप उस पेपर को जाके देख सकते हैं। वहाँ पे इस टॉपिक से आप सभी को फाइव फाइव मार्क के टू क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों मैंने जब पेपर दिया था तब मुझे इसमें से तीन क्वेश्चन मिले थे, बट अटैम्प्ट तो दो ही करने होते हैं, तो इस वजह से दो ही अटैम्प्ट कर पा रहा था मैंने और मुझे फुल मार्क्स मिले थे। तो दोस्तों dynamic characterstic क्या होते हैं अब इसे समझ लेते हैं। किसी instrument का वह गुण जिसके अंतर्गत मापी गई चर राशि समय के साथ बदल जाए उसे हम dynamic characteristic कहते हैं। तो दोस्तों static characterstic क्या होती है? किसी instrument का वह गुण जिसके अंतर्गत मापी गई राशि समय के साथ परिवर्तन नहीं होती है उसे static characterstic कहते हैं, और जिसमें मापी गई चर राशि समय के साथ बदल जाती है उसे हम dynamic characterstic कहते हैं। तो दोस्तों dynamic characterstic में भी टू पॉइंट आते हैं, दो टॉपिक आते हैं, डिजायरेबल एंड अनडिजायरेबल। और डिजायरेबल में दो पॉइंट आते हैं, speed of response and fidelity. तो दोस्तों पहले समझ लेते हैं स्पीड ऑफ रिस्पॉन्स। कोई यंत्र जितनी तीव्रता, मतलब तीव्रता मतलब दोस्तों स्पीड, तीव्रता मतलब क्या होता है, स्पीड से मापी गई चर राशि के मान में परिवर्तन व्यक्त करता है उसे रिस्पॉन्स कहते हैं, स्पीड ऑफ रिस्पॉन्स कहते हैं। तो दोस्तों समझ लीजिए एक कोई instrument है, ठीक है दोस्तों, और एक मापी गई चर राशि है, और मापी गई चर राशि अपने मान को परिवर्तित कर रही है। तो अगर जो यंत्र था जितनी जल्दी हो सकेगा, जितनी जल्दी उससे हो सकेगा वो मापी गई चर राशि के मान को परिवर्तन व्यक्त कर देता है कि कितना उसमें परिवर्तन हुआ है उसको बता देता है वो यंत्र, तो उसे हम क्या कहते हैं, स्पीड ऑफ रिस्पॉन्स। अब आता है दोस्तों फिडेलिटी। तो दोस्तों फिडेलिटी क्या होता है ये आप सभी को समझा दूं मैं। फिडेलिटी क्या होता है दोस्तों, फिडेलिटी होता है, fidelity of a system is defined as, जो फिडेलिटी होती है एक ऐसा सिस्टम है, इसे ऐसे बताया जा सकता है एज एबिलिटी। एबिलिटी मतलब क्या होता है दोस्तों, आप सभी को पता होगा, योग्य होता है। एबिलिटी मतलब क्या होता है, योग्य होता है। Ability of system to reproduce the output in the same form as the input. ठीक है दोस्तों, वो उसके अंदर ऐसा योग्य हो, वो रिप्रोड्यूस कर सके, दोबारा से हमें बता सके, व्यक्त कर सके कि आउटपुट जो था हमारा वो सेम फॉर्म में आया है जैसे कि इनपुट हमने दिया था, उसे को हम फिडेलिटी के नाम से जानते हैं। अब आता है दोस्तों अनडिजायरेबल। अनडिजायरेबल में हम दो चीज़ पढ़ते हैं। ये देखिए दोस्तों, अनडिजायरेबल में पहला आता है लॉग और दोस्त दूसरा आता है डायनेमिक एरर। तो दोस्तों लॉग एंड डायनेमिक एरर को जान लेते हैं। सबसे पहले जानेंगे लॉग क्या होता है। दोस्तों लॉग क्या होता है? कोई instrument किसी चर राशि के मान हुए परिवर्तन को प्रदर्शित करने में जितना देर लगाता है उसे लॉग कहते हैं। तो दोस्तों स्पीड ऑफ रिस्पांस और लॉग एक दूसरे के उल्टा है, एकदम क्या है, अपोजिट है। तो दोस्तों देखिए कोई भी instrument है, अगर वह जो भी मापी गई राशि के मान में जो परिवर्तन होता है जितनी जल्दी हो सकता है उतनी तीव्रता से अगर वो बता देता है कि कितना मान परिवर्तन हुआ है तो उसे हम स्पीड ऑफ रिस्पांस के नाम से जानते हैं। अगर कोई instrument है, कोई भी instrument है, किसी चर राशि के मान को परिवर्तन होने में जितना भी देर लगा देता है उसके मान को बताने में कि कितना मान परिवर्तन हुआ है, उसे हम लॉग के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों बहुत ही ईजी था ये। अब आता है डायनेमिक एरर कि डायनेमिक एरर क्या होता है। डायनेमिक एरर क्या है? समय के साथ परिवर्तन राशि के मान तथा यंत्र द्वारा मापे गए मान में अंतर को डायनेमिक एरर कहते हैं। जो समय के साथ परिवर्तन राशि के मान तथा यंत्र द्वारा मापे गए राशि के मान में जो अंतर होता है उसे हम डायनेमिक एरर के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के सामने आ चुका है। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो क्या है? हंड्रेड परसेंट दोस्तों आज तक जब भी पेपर बना है uses of measurement, uses of measurement के ऊपर हमेशा क्वेश्चन बना है। पाँच नंबर का क्वेश्चन आप सभी को हमेशा मिलेगा। यूजेस ऑफ Measurement, मापन के प्रयोग के ऊपर हमेशा क्वेश्चन मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले जान लीजिए मापन के प्रयोग किस लिए होते हैं। तो सबसे पहले हेडिंग रहेगी आप सभी के, मापन करने के लिए हमें क्लास, मापन किस लिए किया जाता है। तो सबसे पहली हेडिंग रहेगी मापन किस लिए किया जाता है, classification के लिए, वर्गीकरण के लिए। दूसरा ऑप्शन रहेगा सिलेक्शन के लिए। दूसरा क्या लिखेंगे, सिलेक्शन के लिए, मापन हम सिलेक्शन के लिए करते हैं। तीसरा आता है कंपैरेटिव के लिए, कंपैरेटिव का मतलब कंपेयर करने के लिए। और चौथा आता है प्रिडिक्शन के लिए। किसके लिए आता है दोस्तों, प्रिडिक्शन के लिए। अब देखते हैं दोस्तों Importance of M I M in chemical industry, ये रहा आप सभी का मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों आज तक का रिकॉर्ड है, जब से पेपर आ रहा है एम I am का तब से ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। हर साल आप सभी को पाँच नंबर में ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है और इस बार भी हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। तो आप इस पॉइंट को, सात आठ पॉइंट को एकदम अच्छे से अपने दिमाग में बैठा लीजिए, जिससे कि आप ये क्वेश्चन गलत करके ना आए। तो importance of M I M in chemical industry, तो क्या क्या एम I am का इम्पोर्टेंस होता है chemical industry में, केमिकल औद्योगिकरण में। तो दोस्तों सबसे पहला आता है साइंस तथा टेक्नोलॉजी में विकास करना। अगर हम साइंस और टेक्नोलॉजी में विकास करेंगे तो ये भी हमारा क्या हो गया, एक इम्पोर्टेंस है एम I am का chemical industry में। तो दूसरा क्या आता है, किसी प्रोसेस को सफलतापूर्वक करने के लिए आवश्यक जानकारी उपलब्ध करना। तो एम I am क्या करता है दोस्तों, हमें आवश्यक जानकारी उपलब्ध करता है किसी भी प्रोसेस को करने के लिए। दोस्तों तीसरा क्या आता है, जल्दी से समझिए, तीसरा क्या आता है, तीसरा क्या आता है दोस्तों, तीसरा आता है दुर्घटनाओं को कम करने के लिए, दुर्घटनाओं को कम करने के लिए। अब दोस्तों चौथा क्या आता है, चौथा आता है स्केल निर्धारित करने के लिए। चौथा क्या आता है, स्केल को निर्धारित करने के लिए। पांचवा क्या आता है, समय की बचत करना, समय की बचत करना। छठवां क्या आता है, मापन की उन्नति तथा विज्ञान की उन्नति करना। अगर हम Measurement की आ, क्या करेंगे, उन्नति करेंगे, डेवलपमेंट करेंगे, तो उससे साइंस की भी डेवलपमेंट होगी। दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि अगर आप इंग्लिश मीडियम के हैं तो मैं आप सभी को इंग्लिश में भी बता दूंगा, लेकिन उसके लिए आप सभी को कमेंट करके ज़रूर बताना पड़ेगा कि आपको इंग्लिश में नोट्स चाहिए कि नहीं चाहिए। अब आते हैं सेवन पे। सेवन क्या है, लगातार उत्पादन मतलब प्रोडक्शन के लिए ताप दाब आदि लगातार मापन आवश्यक है। ठीक है दोस्तों, तो ये importance of M I M in chemical industry का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं फिर कॉपी में लिख लीजिए, ये हंड्रेड परसेंट आप सभी के पेपर में पूछा जाएगा। तो दोस्तों अब हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा, उसको देखते हैं। तो दोस्तों अब आता है नेक्स्ट टॉपिक हमारा टाइप ऑफ chart recoder. क्या आता है next topic, type of chart recorder. तो पहला टाइप क्या होता है हमारा, strip chart recoder. तो strip chart recoder क्या है इसको समझ लेते हैं दोस्तों। इस लेक्चर में आप सभी को पूरा फ़र्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर दिया जा रहा है। आप सभी को कुछ नहीं करना है, एक पेन और कॉपी लेके बैठ जाना है और जितना मैं पढ़ा रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ नोट करते जाइए और जितना मैं बोल रहा हूँ उसको आप सुनते जाइए, खाली कान से सुनते जाइए आप सभी। उसके बाद आप सभी को कुछ नहीं करना है, एक बार पेपर देने से पहले अपनी नोट्स को उठानी है, अपनी नोट्स को उठानी है और जितना मैंने पढ़ाया है उसको रिवाइज करके चले जाइएगा। हंड्रेड परसेंट मैं बता रहा हूँ, mim एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है, आप इसी से अपना परसेंटेज भी बढ़ा सकते हैं। दोस्तों मैंने बहुत ही कम लोगों को देखा है जो mim में बैक लगाते हैं। तो दोस्तों मैं आप सभी से यही उम्मीद रखता हूं कि आप mim में जितना मैं पढ़ा रहा हूं हंड्रेड परसेंट ये पेपर में पूछा जाएगा। आप mim में कुछ नहीं तो पचास में से पैंतालीस प्लस नंबर पा जाइएगा। तो सबसे पहला आता है strip chart recorder. Strip chart recorder प्रयोग किसी राशि के किसी राशि में समय के साथ परिवर्तन रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों strip chart recoder का प्रयोग किस लिए किया जाता है? Strip chart recoder का प्रयोग किसी राशि में समय के साथ परिवर्तन रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है। अगर किसी कोई भी राशि है उसमें समय के साथ कोई भी परिवर्तन हो रहा है तो उसे रिकॉर्ड करने के लिए किसका कार्य पड़ेगा? उसको रिकॉर्ड करने के लिए strip chart recoder का उपयोग होगा। ठीक है दोस्तों, इनका प्रयोग मुख्यतः रेजिस्टेंस थर्मोमीटर में किया जाता है। ठीक है दोस्तों, ये सब पॉइंट है, ये सब पॉइंट आप अच्छे से लिख लीजिए, नहीं अपने नोट्स में लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो मन कहे कर लीजिए। दोस्तों मैंने भी यही सब पॉइंट लिखा था और बहुत ही अच्छा नंबर मैं mim में गेन किया था। इनका प्रयोग मुख्यतः, इनका जो प्रयोग होता है मुख्यतः क्या होता है, रेजिस्टेंस थर्मोमीटर में किया जाता है। किस में किया जाता है? रेजिस्टेंस थर्मोमीटर में किया जाता है। ठीक है दोस्तों, इसे एक्स टी रिकॉर्डर नाम से भी जाना जाता है। जो हमारा strip chart recoder होता है इसे किसके नाम से जाना जाता है? एक्स टी रिकॉर्डर के नाम से भी जाना जाता है। यह एक प्रकार की इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस है जो इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल इनपुट को कागज पर समय के साथ रिकॉर्ड करती है। दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पॉइंट है। अगर इस पॉइंट को आप लिख के आते हैं अपने पेपर में, जो एग्जामिनर होगा इसे पढ़कर समझेगा कि आप अच्छे से strip chart recoder पढ़ के आए हैं। या एक प्रकार की इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस है। ये कौन सा डिवाइस होता है दोस्तों, ये सब एकदम अच्छे से दिमाग में बैठा लीजिए। जो हमारा strip chart recoder होता है ये कौन सा डिवाइस होता है? ये एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस होता है जो इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल इनपुट को कागज में समय के साथ रिकॉर्ड कर लेता है। अब दोस्तों आता है strip chart recoder के मेन कंपोनेंट। तो दोस्तों strip chart recoder के मेन कंपोनेंट क्या है, अब आप इसे समझ लीजिए। Strip chart recoder में जो मेन कंपोनेंट होते हैं वो पहला होता है पेन, सेकंड होता है चार्ट पेपर, थर्ड होता है हमारा chart paper driven system, fourth आता है इवेंट रिकॉर्डर और फिफ्थ आता है सिग्नल कंडीशन सिस्टम। फिफ्थ कौन सा होता है? Signal condition system. और अगर डायग्राम की बात करें तो मैं भी आप सभी को डायग्राम दिखा दे रहा हूँ। ये रहा हमारा strip chart recoder का डायग्राम।
आई थिंक दोस्तों आप सभी को strip chart recoder समझ में आ गया होगा। अब आगे हमें पढ़ना है circular chart recoder. तो अगर आप कहें तो मैं एक बार रिवाइज करा देता हूँ strip chart recoder क्या है। Strip chart recoder क्या है? Strip chart recoder हमारा क्या होता है? इसका प्रयोग समय के साथ परिवर्तन को रिकॉर्ड करने के लिए, किसी राशि में जो भी समय के साथ परिवर्तन होता है उसे रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है। और ये एक एक्सटी रिकॉर्डर के नाम से जाना जाता है। ये एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस है जो इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल इनपुट को कागज़ में क्या करता है, रिकॉर्ड कर लेता है। Strip chart recoder के जो मेन कंपोनेंट होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं? Pen, chart paper, signal containing system, chart paper driven system and event. Event क्या होता है दोस्तों? Event recorder. तो दोस्तों अब हम circular chart recoder की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों अब हम circular chart recoder पढ़ते हैं कि circular chart recoder क्या होता है। इस रिकॉर्डर में circular चार्ट के माध्यम से परिवर्तन राशि के मान को रिकॉर्ड किया जाता है। तो दोस्तों इस रिकॉर्डर में क्या किया जाता है, एक circular चार्ट के माध्यम से, कोई एक circular चार्ट होता है उसके माध्यम से हम परिवर्तन राशि, जो राशि बदल रही है उसके मान को हम क्या करते हैं, रिकॉर्ड कर लेते हैं। इसमें एक circular चार्ट होता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, एक circular चार्ट होता है जो अपने सेंटर पर स्थिर होता है। इसमें एक circular चार्ट होता है जो अपने सेंटर पर स्थिर होता है। Circular chart recoder में मापन यंत्र, मापन यंत्र, एक ऑपरेटिंग डिवा-, ऑपरेटिंग सिस्टम और एक रिकॉर्डिंग सिस्टम शामिल होता है। Circular chart recoder में क्या होता है दोस्तों, एक मापन यंत्र, एक ऑपरेटिंग सिस्टम शामिल होता है और एक रिकॉर्डिंग डिवाइस भी होता है। दोस्तों अब इसके वर्किंग की बात कर लेते हैं कि circular chart recoder में क्या वर्किंग होती है। तो दोस्तों circular chart recording की वर्किंग क्या होती है, ऑपरेटिंग सिस्टम लीवर द्वारा कनेक्टेड होता है। जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, जहाँ से ऑपरेट होता है सिस्टम हमारा, वो लीवर द्वारा कनेक्टेड होता है, जो कि मेजरिंग एलिमेंट रिकॉर्डिंग डिवाइस को गति प्रदान करता है। क्या करता है वो, मेजरिंग एलिमेंट होता है एक, मेजरिंग एलिमेंट से रिकॉर्डिंग डिवाइस को गति प्रदान करता है। ठीक है दोस्त, और ये एकदम मेन इंपॉर्टेंट है दोस्त, ये अगर ये पॉइंट आप लिख के आते हैं तो फिर वही कहूँगा मैं, एग्जाम ना समझ जाएगा आप अच्छे से circular chart recoder पढ़ के आए हैं। तो circular chart recoder में ये पॉइंट क्या है, चार्ट की स्पीड एक रिलेशन में 15 मिनट से 30 दिन तक वेरी करती है। चार्ट की स्पीड क्या होती है दोस्तों, एक रिलेशन में 15 मिनट से लेके 30 दिन तक वेरी करती है। इसका प्रयोग, इसका प्रयोग मुख्यतः कहाँ कहाँ किया जाता है दोस्तों, इसको, इसको समझ लीजिए। इसका प्रयोग मुख्यतः कहाँ कहाँ किया जाता है, टेम्परेचर में, प्रेशर में, फ्लो में, ह्यूमिडिटी में, लेबोरेटरीज में, टेस्टिंग में, डायग्नोस्टिक में, एटसेट्रा मतलब आदि में किया जाता है।
दोस्तों इस लेक्चर के अंदर बस इतना ही। दोस्तों ये फर्स्ट लेक्चर था mim का और मैं आप सभी को फ़र्स्ट चैप्टर इस लेक्चर के अंदर कंप्लीट कर दिए हैं। दोस्तों फ़र्स्ट चैप्टर में आप सभी का important of chemical instrument in chemical process industry, ये सब मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो आप सभी के फाइव मार्क्स के क्वेश्चन हमेशा से पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों आशा होंगी कि इस बार भी पूछे जाएँगे और मैंने आप सभी को बहुत ही अच्छे से पढ़ा दिया है, तो इसे आप सभी नोट कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। जय हिंद, जय भारत।